तो मार्केट में बहुत ही ज्यादा वॉलेटिलिटी है इस टाइम पे। जुलाई का महीना चल रहा है और थर्ड वीक स्टार्ट हो चुका है ऑलरेडी, और इसके बाद जो वीक आएगा वो जुलाई का एंड कर देगा, जुलाई को खत्म कर देगा और टोटल सात महीने बीत जाएंगे दो हज़ार चौबीस के। और अब तक के बहुत इंटरेस्टिंग महीने रहे। आ, मार्च तक का टाइम काफ़ी अच्छा था, October से लेके पिछले October से लेके, लेकिन अब अगला October आ रहा है। अगला October November क्या करने वाला है मार्केट के अंदर और कौन से ऐसे crypto प्रोजेक्ट्स हैं जो आपको रिच बना सकते हैं, जो आपको अमीर बना सकते हैं। आज हम सीधा पॉइंट पे आएंगे कि अगले तीन से चार महीने का Target आप सेट कर लो, करोड़पति बनने का, लखपति बनने का, क्योंकि वो डिपेंड आपके एक्शन के ऊपर करता है, डिपेंड आपके इन्वेस्टमेंट के ऊपर करता है, डिपेंड आपके रिसर्च के ऊपर करता है। हम सिर्फ आपको एक रास्ता दिखा सकते हैं, उस रास्ते पे आपको ही चलना पड़ेगा। एक सही रास्ता अगर, एक सही गाइडेंस, एक सही डायरेक्शन अगर मिल जाए तो डेफिनेटली आप उस माइलस्टोन को Hit कर सकते हो जो आप करना चाहते हो। तो crypto market में मार्च मंथ ऐसा था इस साल का जिसने bitcoin ने जिस मंथ के अंदर 73,900 डॉलर को Hit किया। bitcoin ने नया ऑल टाइम हाई लगाया इस साल। तब से bitcoin के प्राइस नीचे गिरे हुए हैं, मतलब इतना भी नीचे नहीं गिरे। अभी रिसेंटली जर्मन की गवर्नमेंट का ड्रामा चला, एक ड्रामा खत्म होता है तो दूसरा शुरू होता है, ड्रामे चलते रहेंगे। जर्मनी की सरकार ने सारे bitcoin सेल किए तो क्या हुआ, bitcoin की कीमत गिर गई। कहां तक गिरी? 63,000 डॉलर से शुरू किया था इस जुलाई मंथ को और कहां तक हम गिरे, 53,000 डॉलर तक। अभी bitcoin के प्राइस आज 66,000 डॉलर पे वापस आ गए। जुलाई की स्टार्टिंग में गिर गए थे फर्स्ट वीक में, वापस आ गए हैं 66,000 डॉलर पे 53,000 डॉलर से। लेकिन हमको उम्मीद है कि bitcoin जो लास्ट वीक रहेगा जुलाई का, उसमें आपको धोखा दे सकता है। धोखा मीन्स bitcoin का प्राइस गिर सकता है। क्यों? क्योंकि अभी टाइम है October आने में, इसके बाद अगस्त आ रहा है, अगस्त सितंबर का महीने, दो महीने अभी हैं, ठीक है, दो महीने मार्केट को टाइम पास भी करना है और उम्मीद है कि bitcoin आपको थोड़ा सा और ड्रामा करता हुआ दिख सकता है अगस्त मंथ के अंदर। लेकिन बहुत सारे कॉइन्स अच्छे लो लेवल पे बने हुए हैं, उनकी गाड़ी अब स्टार्ट हो सकती है। bitcoin का ड्रामा जो चलेगा चलता रहेगा, लेकिन अब वो टाइम आ रहा है जब आपके ऑल्ट कॉइन्स, आपके फेवरेट ऑल्ट कॉइन्स या आपके फेवरेट अदर कैटेगरी के प्रोजेक्ट्स वो आपको पंप करते हुए दिख सकते हैं और यही टाइम है उनका बेनिफिट लेने का। अगर आपने उनका फायदा उठा लिया सही टाइम पे, जब वो पंप करेंगे आपको फायदा मिल गया, तो यही एक सही टाइम है, परफेक्ट टाइम है अच्छे रिटर्न्स लेने का।
आने वाले टाइम में बहुत सारे इवेंट्स होने वाले हैं। October November का जो टाइम है ना, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग टाइम है। November में यूएस के अंदर प्रेसिडेंट इलेक्शन होने वाले हैं, तो इससे भी आपको अंदाजा लगेगा। अगर आप थोड़ा दूर का सोच रहे हो ना, दूर का सोच के चलोगे तो आपको रास्ता दिखेगा कि आपको कौन से कॉइन खरीदने हैं, कहां आपको जाना है, किस पे रिसर्च करना है। प्रेसिडेंट इलेक्शन होने वाले हैं। सबसे पहला आपको मैं यहाँ पे इंडिकेशन सिग्नल दे रहा हूं बहुत बड़ा। रिसेंटली अभी डोनाल्ड ट्रंप पे अटैक हुआ, मागा ट्रंप कॉइन के प्राइस बढ़ गए, ट्रंप 2024 कॉइन के प्राइस बढ़ गए। ट्रंप अगर विन होते हैं, बहुत अच्छी बात है, इलेक्शन का टाइम आ रहा है, इलेक्शन जब तक होंगे तब तक आपको जितने ट्रंप से जुड़े कॉइन्स हैं, मतलब ये आपको रिसर्च करना पड़ेगा, कुछ गिने चुने आपको पता है, जैसे मागा है, ट्रंप है और ट्रंप 2024 है, ठीक है। जितने ट्रंप से पॉलिटिकल मीम कॉइन्स हैं, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे क्या होगा, क्या ट्रेंड करेगा, डोनाल्ड ट्रंप विन होंगे तो वो तो ट्रेंड करेगा, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के साथ साथ और क्या क्या नाम ट्रेंड करेगा, ठीक है। कमला हैरिस अभी रिसेंटली एक नया मीम कॉइन आया था। जितने पॉलिटिकल मीम कॉइन्स हैं उन पे आपकी अच्छी रिसर्च आप अभी कर लो, क्योंकि ये ऐसा कैटेगरी है जो उस टाइम पे आपको अच्छा, मतलब आपको बिल्कुल अमीर बना सकता है रातों रात। क्योंकि अगर कुछ बड़ा गेम होना बाकी है November में, तो ये पॉलिटिकल मीम कॉइन्स आपको अब से लेके October तक का आप Target लेके चल सकते हो। जो कुछ होगा पहले हो जाएगा, तो अभी मौका है। एक तो आपको नजर रखनी है डोनाल्ड ट्रंप से रिलेटेड कॉइन्स, वैसे तो बहुत सारे कॉइन्स हैं, लेकिन जो जेन्युइन है, जो प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो मार्केट में चल सकते हैं, जो आगे जाके अच्छा पंप कर सकते हैं, ठीक है, उन पे आपको फोकस करना है अपना। और दूसरा, bitcoin का नया ऑल टाइम हाई लग सकता है October में। उसके साथ साथ ऑल्ट कॉइन्स की कैटेगरी, ऑल्ट कॉइन्स एक ऐसे मतलब कहते हैं ना फंस गए हैं कि ना तो पंप हो रहे हैं ना जंप हो रहे हैं, और बहुत सारे लोग अपना वेट कर रहे हैं ऑल्ट कॉइन्स के बड़े सीजन का। तो ऑल्ट कॉइन्स वालों के लिए भी बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पे ये है कि एक बड़ा सीजन ऑल्ट कॉइन्स का हम देख पाएंगे सितंबर October से, ठीक है। मतलब गाड़ी तो स्टार्ट धीरे धीरे हो जाएगी, लेकिन October में जाके अच्छा लेवल दिख सकते हैं। मतलब October का जो महीना रहेगा ओवरऑल बड़ा बुलिश मंथ हो सकता है अगर अगस्त सितंबर में गाड़ी धीरे धीरे स्टार्ट होना शुरू होती है। तो एक तो ऑल्ट कॉइन्स की कैटेगरी पे आपको नजर रखनी है, पॉलिटिकल मीम कॉइन्स पे, ठीक है, अदर मीम कॉइन्स पे भी आकर आप रख सकते हो, क्योंकि उस टाइम पे क्या न्यूज़ आए मार्केट में, कहाँ से आए, किस कॉइन को लेके आए, जो भी आएगी तुरंत एक्शन दिखेंगे, क्योंकि हो सकता है bitcoin की कीमत उस टाइम पे एक लाख डॉलर के ऊपर हो।
बहुत बड़ी बात है। आने वाला टाइम को अगर आप जज कर रहे हो, अगर आने वाले टाइम को आप समझ रहे हो, आ, समझ रहे हो कि आगे जाके क्या हो सकता है, तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। तो आपको अगर अमीर बनना है, रिच बनना है, तो मौका है, October November तक भी आप रिच बन सकते हो, ठीक है। रिसर्च कीजिए और सोच समझ के इन्वेस्टमेंट कीजिए, सोच समझ के, ये नहीं कि जल्दबाजी में आप कर रहे हो, किसी भी कॉइन में कर रहे हो, नहीं, दिमाग लगाना पड़ेगा। भले ही आप एक हफ्ता लगा दो, दस दिन लगा दो, ठीक, क्योंकि अभी टाइम है, क्योंकि ये टाइम निकल गया तो फिर आप इतना सोच भी नहीं पाओगे, और जितना टाइम आप सोचने में लगाओगे ना, उतने में तो गेम हो जाएंगे। तो सोचने का टाइम भी अभी है, ज़्यादा नहीं है। सोचिए, रिसर्च कीजिए, इन्वेस्टमेंट कीजिए और छोटे से बड़ा बनाने का यहाँ पे तरीका ढूंढिए किस कॉइन से बनेगा। बाकी जो अपडेट रहेंगे वो हम डिस्कस करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।